नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज मैं दिवाली के बड़े धमाके की बात कर रहा हूं, दिवाली से पहले की धमाके की बात कर रहा हूं। और आप पूछेंगे ये कौन सा धमाका है? ये गाड़ियों की बिक्री का धमाका है। देखिए आप, गाड़ी टू व्हीलर की बिक्री अक्टूबर में जब दशहरा था, नवरात्रि थी, तब रिकॉर्ड बिक्री हुई है। आपने पढ़ा होगा, आ, सारा डेटा नवंबर के शुरू में ही आ गया था, रिकॉर्ड बिक्री हुई है। अगर मैं हीरो के बाइक की बात करूं तो हीरो का पूरे आज तक जितने भी उन्होंने बाइक बेचे हैं, अक्टूबर में, में उन्होंने सबसे ज़्यादा बाइक बेचा है। वही आप बजाज ऑटो का भी देखेंगे, record sale, record export Bajaj auto का भी हुआ है बाइक का अक्टूबर के महीने में, यानी कि दिवाली से पहले दशहरा नवरात्रि के टाइम पर। और ये खबर आते ही राजीव बजाज, जो कि बजाज ऑटो के मालिक हैं, उन पर सारे ट्रोल बरस गए, ट्विटर, व्हाट्सएप सब पे आ गए और उन पे कहने लगे कि राजीव बजाज आप झूठे हैं। क्यों? क्योंकि कुछ ही दिन पहले राजीव बजाज ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो दुखी हैं, इस बार फेस्टिवल सीजन यानी कि त्योहारों के सीजन में उनकी बिक्री नहीं हुई है। और ये 26 अक्टूबर का इंटरव्यू है। कुछ ही दिन बाद 2 नवंबर को जब डेटा सामने आया तो डेटा में देखा गया कि जो बजाज ऑटो का सेल है वो रिकॉर्ड सेल है अक्टूबर में। तो लोगों ने कहा कि राजीव बजाज जानबूझ के डरा रहे हैं, झूठ फैला रहे हैं। सच तो ये है कि इकोनॉमी पटरी पर वापस आ गई है। लेकिन सवाल ये है, क्या राजीव बजाज सही थे या गलत थे? क्या उन्होंने गलत कहा था? इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गाड़ियों की। गाड़ियों की अगर हम देख ले तो सितंबर अक्टूबर दोनों का मैं जोड़ लूं 2020 में लगभग पाँच लाख तिरासी हजार गाड़ियां का उत्पादन हुआ है, यानी कि फैक्ट्री से निकलकर ये डीलरशिप तक गए हैं। जब आप मीडिया में देखते हैं तो इसी को सेल्स कहा जाता है। खैर ये सेल्स नहीं है, ये फैक्ट्री से डीलरशिप तक गई हुई, ये एक तरीके का होलसेल आप कह सकते हैं सेल है। तो पाँच लाख तिरासी हजार गाड़ियों की उत्पादन हुई और वो डीलरशिप तक गए अब सितंबर अक्टूबर 2020 में। इसकी अगर मैं 2019 के साथ तुलना करूं तो आप देखेंगे 2019 में चार लाख छियासी, चार लाख छियासी, चार लाख सत्तासी हजार के आसपास गाड़ियों का डीलरशिप तक फ़ैक्ट्री से इतने गाड़ियाँ गए थे। यानी कि जो आप ग्रोथ देख रहे हैं ये एक बड़ा ग्रोथ है, लगभग 20 प्रतिशत का ग्रोथ आप देख रहे हैं गाड़ियों में हुआ है उत्पादन में या होलसेल में, जो रिटेल तक पहुंचा है, डीलरशिप तक पहुंचा है फ़ैक्ट्री से निकलकर। अब मैं बात करता हूं आपको ऑटो की। ऑटो का अगर मैं देखूं तो इस साल जो टू-व्हीलर है, बाइक है, स्कूटर है, मोपेड है, इनका कुल उत्पादन लगभग उनतालीस लाख यानी 39 लाख उत्पादन हुआ है, फ़ैक्ट्री से निकलकर डीलरशिप तक गए हैं। वहीं अगर मैं इसका कंपैरिजन करूं 2019 के साथ तो 2019 में 34 लाख के आसपास उत्पादन हुआ था, फ़ैक्ट्री से निकलकर डीलरशिप तक गए थे। इसी दो महीनों की बात कर रहा हूं, सितंबर अक्टूबर की बात कर रहा हूं मैं। और वहां पर इसका मतलब ग्रोथ कितना हुआ है, पिछले अक्टूबर सितंबर अक्टूबर से इस सितंबर अक्टूबर का अगर हम तुलना करें तो लगभग चौदह प्रतिशत चौदह प्रतिशत से ज़्यादा ग्रोथ हुआ है यहाँ पर। लेकिन अब हम बात करते हैं कि बिक्री, क्योंकि आप फ़ैक्ट्री से तो बेच सकते हैं डीलरशिप तक, लेकिन क्या डीलरशिप से लोगों तक पहुंच रहा है, क्या लोग खरीद रहे हैं, वो डेटा आप देखते हैं तो सितंबर अक्टूबर 2020 में हम सिर्फ रिटेल सेल्स यानी जो डीलरशिप से निकलकर लोगों तक पहुंच रहा है, जो असली उपभोक्ता जाकर खरीद रहे हैं, वहां वो सेल गाड़ियों का हुआ है चार लाख पैंतालीस हजार। ये पूरे इंडिया का सेल का डेटा नहीं है, आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश इसमें नहीं है, जो डेटा ये FADA देती है उसमें ये तो नहीं है, लेकिन आप पिछले साल और इस साल की तुलना इससे कर सकते हैं। चार लाख पैंतालीस हजार। पिछले साल कितने डीलरशिप से बिके थे गाड़ियां? चार लाख बावन हजार। यानी जहां उत्पादन बढ़ा है लेकिन जो रिटेल सेल है, सिर्फ आप आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश का छोड़ दीजिए, ये कंपेयर कर रहे हैं हम इन दोनों स्टेट को छोड़ के, तो रिटेल सेल डेढ़ प्रतिशत घट गया है, डेढ़ प्रतिशत घट गया है गाड़ियों का। अब टू-व्हीलर की बात करते हैं, स्कूटर मोपेड बाइक की बात करते हैं। इस साल रिटेल सेल लगभग 20 लाख के आसपास हुए हैं, 20 लाख से थोड़ा ज्यादा हुआ है रिटेल सेल, यानी जो डीलरशिप से लोग खरीद कर ले गए हैं टू-व्हीलर। पिछले साल वो 26 लाख के आसपास था, 26 लाख के आसपास था। तो इसको आप कंपेयर करके देखिए कि कितना गिरावट है, लगभग 20 प्रतिशत का गिरावट हमें दिख रहा है यहां पर टू-व्हीलर सेल्स में। वहां गाड़ियों का तो सिर्फ डेढ़ प्रतिशत था, टू-व्हीलर सेल में 20 प्रतिशत का रिटेल में गिरावट है। तो जहां उत्पादन बढ़ रहा है उसी रेट से रिटेल सेल घट रहा है। अब मैं गाड़ी और टू-व्हीलर दोनों को जोड़ लेता हूं, दोनों को जोड़कर अगर मैं देखूं तो सितंबर अक्टूबर 2020 में टोटल उत्पादन जो फ़ैक्ट्री से डीलर तक गए हैं लगभग चवालीस लाख पचासी हजार के आसपास हुए हैं। वही अगर मैं पिछले साल के साथ तुलना कर लूं, वहां पर अगर यही मैं देखूं कि इस साल, इस साल को अगर मैं 100 ले लूं कि इस पिछले साल को सॉरी 100 ले लूं कि 100 टोटल गाड़ी और बाइक बने थे, तो इस साल 115 यानी 15% का वहां पे बढ़त है। लेकिन रिटेल सेल की बात करते हैं आप, रिटेल सेल कितने हुए? रिटेल सेल 2019 में गाड़ी और बाइक का हुआ था 30 लाख के आसपास। वहीं अगर मैं 2020 का देखूं तो वो 25 लाख पर उतर आया है, 30 लाख से 25 लाख पर उतर आया है। तो वहीं अगर मैं देखूं कि रिटेल सेल पिछले साल अगर 100 था तो इस साल वो 82 पर उतर आया है। इसी को अगर मैं फिर दूसरी तरह से देखूं तो दोनों को मैं कंपेयर करके आपके सामने डाल रहा हूं। तो ये आप देखिए कि अगर मैं प्रोडक्शन और सेल देखूं, पिछले साल अगर 100 गाड़ियां और बाइक बने थे तो उनमें से 78 बिक गए थे, है ना। इस साल वो बढ़कर 115 बन गए हैं, फ़ैक्ट्री से रिटेल यानी डीलरशिप तक पहुंच गए, लेकिन बिके सिर्फ चौसठ। यानी जो सेल प्रोडक्शन हुआ है वो 100 से 115, लेकिन जो सेल है वो 78 से चौसठ गिर गया है। तो यही है असलियत, Car Sales का असलियत यही है। इसका मतलब है Rajiv Bajaj सही कह रहे थे, उनके फ़ैक्ट्री से तो निकल कर गया है बाइक, उनके फ़ैक्ट्री से तो बाकियों के फ़ैक्ट्री से गाड़ियां तो निकल कर गई हैं, लेकिन वो बिक नहीं रही हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि डीलर के एंड में बहुत सारा इन्वेंट्री तैयार हो रहा है, स्टॉक तैयार हो रहा है। क्या ये नवंबर में अभी जो दिवाली गया है इसमें क्या ये बिक जाएंगे? क्या और भी इन्वेंट्री होगा? क्या फैक्ट्री इसको पुश आउट कर पाएंगे? इसी से हमें पता चलेगा सच में बिक्री बढ़ी है या नहीं, या ये सिर्फ आंकड़ों का खेल है। आज का एपिसोड यहीं तक।